नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से आयुर्वेदिक मेडिसिन लकवे के मरीज़ के लिए हेल्पफुल रहती हैं और क्यों एलोपैथिक मेडिसिन काम नहीं कर पाती हैं एक लकवे के मरीज़ के अंदर। पैरालिसिस का जो सबसे बड़ा कारण होता है वो है ब्रेन स्ट्रोक। ब्रेन स्ट्रोक यानी आपके दिमाग के अंदर होने वाला नुकसान। ये नुकसान दो टाइप से होता है, या तो आपके दिमाग के अंदर खून का थक्का आएगा या आपकी नस फटेगी। अब जब कभी हमारे दिमाग के एक हिस्से को खून नहीं पहुंच पाया थक्के की वजह से या नस फटने की वजह से, तो दिमाग का एक पर्टिकुलर हिस्सा काम करना बंद कर देता है। अब दिमाग जो है हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करता है, ये हम सभी जानते हैं। हमारी सांस लेना, हमारा देखना, हमारा सुनना, इस वीडियो को समझना, ये सारा काम कौन कर रहा है? ये आपका ब्रेन कर रहा है। तो जब हमारे ब्रेन के किसी हिस्से को नुकसान होता है तो उसका काम भी चला जाता है। अब जब आपका हाथ पैर नहीं चल रहा तो ये आपके ब्रेन की वजह से हो रहा है कि ब्रेन का वो हिस्सा जो आपके हाथ पैर को कंट्रोल करता था उसको नुकसान पहुंचा है, जब नस फटी है या फिर खून का थक्का आया है। अब अगर हमने इसको ठीक करना है तो हाथ पैर को हिला के हम दिमाग को कभी ठीक नहीं कर सकते। कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। हमें ब्रेन के लेवल पे ही सोचना पड़ता है। पैरालिसिस पेशेंट के जो पहले 6 महीने होते हैं उसका शरीर अपने आप तेज़ी से रिकवरी दिखा रहा होता है। पेशेंट को जब कभी पैरालिसिस का स्ट्रोक पड़ता है तो बिल्कुल बिस्तर पर होता है, उठ नहीं पा रहा होता, बैठ नहीं पा रहा होता, खा नहीं पा रहा होता, चल नहीं पा रहा होता, हाथ नहीं हिला पा रहा होता। मगर अगले 6 महीने में पेशेंट चाहे मेडिसिन ले या चाहे मेडिसिन ना ले, फिजियोथेरेपी करे या ना करे, अगले 6 महीने के अंदर उसकी बॉडी में इंप्रूवमेंट आती ही आती है। क्यों आती है? अब आपके शरीर में कहीं चोट लगती है तो जख्म भरता है, वैसे ही दिमाग के अंदर जब कभी नुकसान होता है तो उसकी भरपाई करने के लिए ब्रेन काम करता है। अब वो कैसे काम कर रहा है ये सवाल ज़रूर उठता है कि ब्रेन के अंदर तो चोट ऐसी तो दिखी नहीं, जख्म तो बना नहीं, बट वो कैसे उसकी भरपाई कर रहा है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मेडिकली न्यूरोप्लास्टिसिटी, जिसे आसान भाषा में हम कह सकते हैं रीप्रोग्रामिंग। क्योंकि ब्रेन जो है वो कनेक्शंस का बना हुआ है। आप जिसका कनेक्शन जितने ज़्यादा होते हैं वो उतना ही ज़्यादा अच्छा काम करता है। लाइफ में भी ऐसे ही होता है ना, आप, आपके दोस्त हैं, आपके रिश्तेदार हैं, कनेक्शंस हैं, आपके जितने अच्छा सर्कल है आप इंसान उतना ही ऊपर उठ पाता है। उसी तरह से हमारे ब्रेन के अंदर जितने ज़्यादा कनेक्शंस होते हैं हमारा ब्रेन उतना ही कॉम्प्लिकेटेड काम कर पाता है, उतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को समझ पाता है। और ये हम कैसे अपने ब्रेन को प्रोग्राम करते हैं? चीज़ों को बार बार करके।
अगर आपने एक ही काम को 1000 बार, 2000 बार, 10,000 बार किया है तो वो आप उस काम में बहुत अच्छे होंगे कंपैरेटिवली मेरे से, राइट ना। तो ये ब्रेन की खासियत है कि जो भी काम हम बार बार करते हैं हम उसमें अच्छे होते चले जाते हैं। और ये क्यों हो पाता है? क्योंकि हमारा ब्रेन प्रोग्राम हो जाता है। अब ये जो प्रोग्रामिंग है ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उसे कब कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। तो paralysis पेशेंट के अंदर यही प्रोग्रामिंग को हमें दोबारा से करना पड़ता है, इसलिए हम इसे रीप्रोग्रामिंग कहते हैं। अब रीप्रोग्रामिंग के अंदर क्या हो रहा है कि ब्रेन दोबारा से कनेक्शंस बना रहा है आपके हाथ पैर को चलाने के लिए, और ये पहले 6 महीने में अपने आप करता है। इसलिए जो हाथ आपका पहले हिलता नहीं था वो हिलना शुरू हो जाता है, जो आप बोलते नहीं थे वो बोलने शुरू हो जाते हो। तो अगर ये रीप्रोग्रामिंग आपके ब्रेन में लंबे टाइम तक चलती रहे तो पेशेंट अपने काम करने लायक बहुत अच्छी तरीके से बन जाता है। अब सबसे बड़ी दिक्कत पैरालिसिस के पेशेंट के लिए, स्ट्रोक के लिए पेशेंट के लिए क्या आती है कि ये जो रीप्रोग्रामिंग जो बॉडी अपने आप कर रही होती है ये पहले सिर्फ 6 महीने ही होती है। पहले तेज होगी, फिर धीरे धीरे कम होती चली जाएगी और 6 महीने बाद वो पूरी तरह से, ऑलमोस्ट पूरी तरह से बंद हो जाती है। उसके बाद आप चाहे जितनी मर्जी एक्सरसाइज कर लो, जो मर्जी मेडिसिन ले लो, उसमें आपको कोई चेंजेस नज़र नहीं आते। तो जो पेशेंट बहुत साल पुराने हो चुके हैं वो इस बात को बहुत अच्छी तरीके से रिलेट कर पाएंगे। अब इन 6 महीने में आप किसी का भी हाथ लगवाओ, किसी भी गुरुद्वारे जाओ, किसी भी मंदिर जाओ, किसी भी मस्जिद जाओ, आपको आराम मिलेगा ही मिलेगा। मगर 6 महीने बीत जाने के बाद इसमें इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाती, क्योंकि ब्रेन इम्प्रूवमेंट करना बंद कर देता है, ब्रेन प्रोग्रामिंग बंद कर देता है। तो रीप्रोग्रामिंग का तो मतलब ही नहीं बनता। अब अगर हमें paralysis पेशेंट को यहाँ से ठीक करना है तो हमें कुछ ऐसा चाहिए जो इस रीप्रोग्रामिंग को दोबारा से इनिशिएट कर सके। जो पहले 6 महीने में हो रहा था वो लंबे टाइम तक चलता रहे। अगर ऐसा होगा तो क्या होगा, हम और अच्छे और अच्छे और अच्छे होते चले जाएंगे। तो इस रीप्रोग्रामिंग को स्टार्ट करने के लिए ही हमें आयुर्वेदिक मेडिसिन का यूज़ करना पड़ता है। अब सवाल ये उठता है कि हम आयुर्वेदिक मेडिसिन का ही यूज़ क्यों करें, क्योंकि अगर हम अपनी मेडिसिन देखते हैं paralysis पेशेंट की चल रही है, अगर आप paralysis के पेशेंट हैं तो अगर आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं उसका पर्चा आप निकालो और एक एक मेडिसिन को अपने आप गूगल पे सर्च करना स्टार्ट करो कि कौन सी मेडिसिन किस लिए खा रहे हो। तो बीपी की मेडिसिन होगी, कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन होगी, मल्टीविटामिन्स होंगे, डायबिटीज़ की मेडिसिन हो सकती है कि उसमें हो। तो इसके अलावा कोई भी मेडिसिन paralysis पेशेंट के लिए एलोपैथी में नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि ब्रेन का ब्लड सर्कुलेशन और बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन में फ़र्क होता है। जो हम कुछ भी खाना खाते हैं वो डायरेक्टली हमारे ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता, क्योंकि हमारी बॉडी में ब्लड ब्रेन बैरियर होता है।
अब ब्लड ब्रेन बैरियर जो है इस इतना बारीक होता है कि इसमें सारी की सारी मेडिसिन्स हमारी बॉडी में जो हमने मुंह के रास्ते ली है, ब्लड के रास्ते ली है, वो ब्रेन तक टच नहीं कर पाती। तो हमें कुछ इतनी अच्छी मेडिसिन चाहिए होती हैं जो इस बैरियर को क्रॉस करते हुए ब्रेन तक पहुँचे और ब्रेन से रीप्रोग्रामिंग को इनिशिएट करवाए। और जैसे ही रीप्रोग्रामिंग इनिशिएट होगी तो दोबारा से कनेक्शन बनेंगे और जितने अच्छे कनेक्शन, जितनी ज़्यादा कनेक्शन बनेंगे उतनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपके हाथ पैर में आनी शुरू होती है। इसी वजह से आयुर्वेदिक मेडिसिन जो होती है उनका रोल पैरालिसिस के पेशेंट की रिकवरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत रिक्वायर्ड हो जाता है। तो हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि अपनी मेडिसिन को इवेल्युएट करो कि क्यों आपकी इम्प्रूवमेंट रुकी पड़ी है। और अगर आपको लगे कि आपकी मेडिसिन में कोई भी ब्रेन की मेडिसिन नहीं है तो आपको ज़रूरत है अपने ब्रेन पे काम करने की, क्योंकि रीप्रोग्रामिंग कनेक्शंस हमें बनाने पड़ेंगे, उसके बिना हमारा काम किसी भी कीमत में नहीं बनने वाला। तो जब हमारी दोबारा से रीप्रोग्रामिंग होगी, नई कनेक्शंस बनेंगे, तो जो हमारी रुकी हुई इंप्रूवमेंट है वो दोबारा से आनी शुरू हो जाएगी और जो काम हमारे बनते बनते रुक गए थे वो दोबारा से बनने शुरू हो जाएंगे। अब मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा टाइम और निकालें, इस वीडियो पर रहें और कुछ पैरालिसिस पेशेंट से मिलिए जिन्होंने जो हमने बताया है उसको फॉलो किया, डाइट का ध्यान रखा, खाने पीने का ध्यान रखा है, एक्सरसाइज जो बताई वो की और मेडिसिन का यूज़ किया और उनमें इम्प्रूवमेंट देखी। तो आप समझ जाएंगे कि आपका केस जितना मर्जी पुराना क्यों ना हो, अगर हम सही तरीके से चलते हैं, सही जगह काम करते हैं तो रिजल्ट्स भी हमें मच बेटर मिलते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज हमारे साथ पैरालिसिस के पेशेंट हैं प्रवीण शर्मा जी। प्रवीण शर्मा जी करनाल में रहते हैं और इनको लास्ट मंथ 13 तारीख को पैरालिसिस हुआ था, जिसके अंदर इनकी लेफ्ट लेग के अंदर जो मूवमेंट थी वो कम्प्लीटली चली गई थी। प्रवीण जी की मेरे ख्याल से फैमिली मेम्बर्स हमारे पास आते हैं तो उनको वहाँ से रेफरेंस मिली और ये आए हमारे पास और विद इन 2-3 डेज़ ये जो नॉर्मल वॉक इनकी स्टार्ट हो गई। तो ज़्यादा बात ना करते हुए मैं चाहता हूँ कि हम चलते हैं प्रवीण जी के पास और उनसे उनका एक्सपीरियंस पूछते हैं। तो प्रवीण जी, आपको ये हुआ कब था?
मुझे नवंबर 14 को, 13 को।
13 नवंबर को हुआ था।
हाँ जी, हाँ जी।
और क्या कंडीशन थी उस दिन?
-0 कंडीशन थी,
-0 कंडीशन थी।
जैसे ना -0 ठंडा हो जाता है ना, टेम्परेचर हो जाता है, मतलब इतनी बुरी कंडीशन थी कि मैं उसको माइनस, इससे नीचे कोई फिगर नहीं थी कि मैं दे नहीं पा रहा था, बिल्कुल नहीं।
हाँ, चल पा रहे थे? हाथ ठीक थे?
हाँ ठीक थे, पर हाँ जी, हाँ जी, वीकनेस थी, बोलना ठीक था जी।
वीकनेस थी एक हाथ में? बोलना ठीक था? बोलना ठीक था। तो आपको यहाँ का एड्रेस किसने बताया था sai sanjivani का, पहले तो ये बताओ।
देखो, इस sai sanjivani का एड्रेस मुझे मेरे घर से मिला। मेरे छोटे भाई की वाइफ को पैरालाइज हुआ पिछले 2-3 साल पहले।
अच्छा
उस समय वो बिल्कुल बेड पे थी, हम स्ट्रेचर पे लेकर आए थे, पर आज वो अपने आप चल रही हैं, अपने परिवार को संभाल रही हैं।
अच्छा, एक ही फैमिली में दूसरा पर्सन था जिनको पैरालिसिस हो रहा था।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो आप मेरे पास कब आए थे
मैं आपके पास 15 में,
और ठीक कितने टाइम में हो गए?
17 में मैं 2 दिन, मतलब 17 को मैं वॉक करता था अकेला, जैसे जबकि मैं पहले बाथरूम लैट्रिन के लिए मुझे सहारा चाहिए था, बच्चों के साथ चल जाता था, पर 17 से मैं शाम को इवनिंग वॉक पे, मॉर्निंग वॉक पे जाता था खुद से।
अच्छा, और आज की डेट में क्या कंडीशन है एक महीने बाद?
जी। 99.9% ओके।
और तो बाकी जो paralysis पेशेंट्स होते हैं उनको क्या एडवाइस करना चाहोगे?
मैं तो एड्रेस दिया,
<laughs>
एक होता है एडवाइस देना, एक होता है एड्रेस देना। मैं तो एड्रेस दिया कि आप यहाँ जाओ, एडवाइस तो है कि आपकी मर्जी आप जाओ या ना जाओ, वो होती है एडवाइस।
हाँ हाँ,
एक होता है एड्रेस, भाई यहाँ आपको कंफर्म जाना है।
अच्छा, तो अब चलने में कोई दिक्कत?
नहीं, चलने में कोई दिक्कत नहीं है।
सारी चीज़ें ख़त्म हो गई 100% पूरा? 100%।
100%
चलिए ठीक है। ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा sai sanjivani का?
बहुत बढ़िया रहा। अगर उसको परसेंटेज में काउंट करें 100% रहा। और मैं तो अगर इस इंटरव्यू को अगर कोई देखता है ना जी, तो मैं उसे ये बोलूँगा कि विश्वास नहीं, आँख बंद करें, अंधविश्वास करके चलिए आप। एक होता विश्वास करना, एक होता फेथ, एक होता ब्लाइंड फेथ।
चलिए,
मैं तो ब्लाइंड फेथ कहता हूँ कि अब ब्लाइंड फेथ करना चाहिए। मैंने ब्लाइंड फेथ किया और आज आप सबके सामने हूँ। और शायद ये इसे जादू कह सकते हैं हम। इस एक्सपीरियंस को अगर हम सेकंड नाम देना चाहिए तो ये जादू है।
जादू नहीं है क्योंकि हम बहुत जल्दी स्टार्ट किया था हमने ट्रीटमेंट, क्योंकि एक ही दिन हुआ था, इस वजह से रिकवरी उतनी ही फास्ट होगी।
हाँ जी, मैंने इतनी रिकवरी जो मैंने फील की है sai sanjivani में आके, इतनी रिकवरी मैंने कभी किसी से सुनी नहीं है कि किसी हॉस्पिटल में जाके और उन्होंने कहा जी आप वहाँ चले जाओ उस ट्रीटमेंट में आपको होगा, ऐसा तो मैंने सुना नहीं है, पर यहाँ देखा है।
नहीं, एक्चुअली क्या होता है कि जब ब्रेन के अंदर कभी भी ऐसा कोई दिक्कत होती है तो उसमें टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जितनी जल्दी हम सही ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं उतनी ही फास्ट हमें रिकवरी देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि लेट केसेस में नहीं देखने को मिलती।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल।
अगर पेशेंट अपनी मेहनत करने को तैयार है, will power रखता है और ये माइंड में डाल लेता है ना,
पर डॉक्टर साहब, कोई मेरा मानना ये है कि कोई चीज़ तब ख़त्म होती है जब हम उसे स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट भी होते हैं। और इसमें ना जब तक आपके पास खुद की इच्छा ना हो ठीक होने की, कोई डॉक्टर आपकी मदद नहीं करता।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। वही।
तो आपने खुद देखा, जब हम डाइट का ध्यान रखें तो आप खुद समझ गए इस वीडियो को देखकर कि ब्रेन, सारा खेल ब्रेन का है, आपके दिमाग का है, क्योंकि नुकसान वहीं हुआ है और वहीं पे हमें भरपाई करनी होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में आपने जानकारी ले ली होगी। इस वीडियो के एंड पे जाकर आप इसके बारे में और डिटेल में इंफॉर्मेशन लेंगे। आप इसी के साथ आप मुझे चलने की आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
Now you can share your reports with us via WhatsApp and get free consultation with our experts.